अम्बे तू है जगदम्बे काली जै दुर्गे खपरवाली तेरे ही गुनगाए भारती समस्त दर्शगन को आईशा का प्रेम भरा नमन केवल भारती ही नहीं अपितू पूरे विश्व में माता भवानी का गुनगान किया जाता है मातारानी का यह महोच सव दुनिया भर में मनाई जाती है भारत, अफरीका, यूरोप तक और हर जग मातारानी का दरबार बड़े प्रेल एवं उच्सा एवं सुन्दरता से सजाई जाती है इन नौदीनों में हम लोग उस शक्ती की अराधना करते है जिनकी क्रिपा से इस श्रिष्टी की रचना हुई है मातारानी के नौ रूपों में से पहला रूप शैल पत्रे है दूसरी ब्रहभचारिनी, तीसरी चंद्रघंटा, चोथी कुष्मांडा, पाँचवी सकंद माता, छठी कात्यायनी माता, साथवी कालरात्री, आठवी महागवरी, और नवी सिथिदात्री नौ दिन हम लोग मातारानी के अनेक रूपों की आराधना करते है मातारानी अपने नव रूपों के द्वारा मानवता को मानव मूल्य सिखाती है और सदय अपने भक्तगन को अपनी मम्ता भरियांचल में समेट कर सुरक्षित रखती है तो चलिए हमारे साथ दुर्गा महोत्सव की महांता एवं महत्व का धयन करते हुए इस नवरात्री को और भी विशेश करस्त बनाते है शेल पुत्री माता शेल पुत्री संपूर्न जर पदार्थ अथवा प्रकृती से उत्पन यह भगवती का पहला रूप है मिट्टी पदार्थ जलवायू अगनी व आकाश इन पाश तत्वों पर ही निरभर रहने वाले जीव शेल पुत्री का प्रथम रूप है इस पूजन का अर्थ है प्रतेग जर पदार्थ अथवा गण गण में परमात्मा के प्रकटिकरन का अनुभव करना योनी चक्र के तहस घास शेवल काई पौधे इत्यादी शेल पुत्री है ब्रह्मचारी में माता प्रतेग वरिक्ष में इसे देख सकते हैं सैकरों वर्षों तक पीपल और बर्गज जैसे अनेक पेर व्रिक्ष प्रमचार्य धारन करने के स्वरूप में इस्थित होते हैं चंदगंटा माता भकवती का स्वरूप है यहां जीव में आवाज एवं वानी तथा द्रश्य ग्रहन वह प्रकट करने की क्षमता का प्राध्युभाव होता है जिसकी अन्तिम परीनिती मनुष्य में बैखरी है कुश्मांदा मनुष्य योनी में इस्तरी और पुरुष को मध्य इक्षन के समय मन्द हसी कुश्मांद देवी का स्वरूप के परिनाम स्वरूप जो आकर्शन और प्रेम का भाव उठता है वो भगवती का ही शक्ती है इनके प्रभाव को समस्त प्रानी मात्र में देखा जा सकता है सकंद माता पुत्रिवती माता पिता का स्वरूप है अधवा प्रतेग पत्रवान माता पिता सकंद माता के रूप है कात्यायनी के रूप में वही भगवती माता पिता की कन्या है यह देवी का छठा स्वरूप है काल रातर देवी भगवती का साथवा रूप है जिससे सब जर्चेतल मृध्यों को प्राप्त होते हैं अपरा और परा विभक्त हो जाते हैं मन की मृध्यों के समय सप्रानियों को इस स्वरूप का अनुभव होता है भगवती के इन साथ स्वरूपों के दर्शन सबको प्रत्यक्ष सुलब होते हैं परंदू, अथवा और नवास्वरू पराप्रकृती होने के कारण सुलब नहीं है महागौरी भगवती का आठवा रूप, महागौरी जगत की कालिक वृती न रहने के कारण गौर वर्न का परमशुथवा परमपवित्र है सिद्धिदात्री भगवती का नवारूप सिद्धिदात्री है यह ज्ञान, अथवा, बोध का प्रतीक है जिससे जन्म जन्मांदर की साधना से पाया जा सकता है इसे प्राप्त कर साध़ परम सिध हो जाता है इसलिए इसे सिध्धी दातरी कहा जाता है इसमें शक्ती स्वयम शिव हो जाती है पारवती स्वयम शंकर हो जाती है और राधा स्वयम कृष्ण हो जाती है आत्मा अर्धात जीवात्मा अपले परम स्थिती में परमात्मा हो जा इसी तरह मादुरगा के हर नाम से ही उसका अर्थ उटातित हो जाता है। मा इस्तरी शक्ति को भी रुपाइंत करती है। सनातन की सीक है कि इस्तरी अगर कुछ अर्थों में वन्चित है तो वह मुप्ति शक्ति वह अधिकारों की पात्रा। अधिकृता वन अधिकारी भी है, वहं आधुनी का समर्था है, वहं सदा शीव की पूरक रही है, प्रकृति का पुरुष हुश से वन शीव का शक्ति से सहकार समता की धारा तल पर है यथा भगवान शेप पर प्रीती रखने वाली भारी या महते तपस्या करने वाली जिसके स्वरूप का कहीं अंतना हो सबको उत्पन करने वाली भावना एवं ध्यान करने वाली जिस से बढ़कर भव्य कोई और नहीं रेश्मी वस्त्र पहनने वाली असियम पराक्रम वाली इत्यादी है माभवानी शक्ति के बिना शिव भिश्व है समस्त आगम शास्त्र पराशक्ति के महीमा का गुनगान करते हैं बिना पराशक्ति से शक्ति प्राप्त किये हुए ब्रमह, विश्णु तथा महेश भी रचना पालन तथा संहार का कार्य नहीं कर सकते स्वयम शिव जी मा पार्वती से कहते हैं हे पार्वती तुम्हारे बिना मैं मृत शव हूँ तुम्हारे साथ रह के ही मैं महादेव और सब कामनाओं के पूर्थी करने वाला बन जाता हूँ सरव मंगल मंगल ये शिवे सरवाथ साथ के शरण्य इत्रयम्ब के गोरी नारान्यनी नमोस्तोते जिन्दगी की हर तमनना हो पूरी कोई भी आर्जू ना रहे अधूरी कहते हैं हाथ जोड़कर मादूरगा से बिंटी कि आपकी हर मनों कामना हो पूरी जगत पालन हार है मा, मुक्टी का धाम है मा, हमारी शक्ती का अधार है मा, सबकी रक्षा की अवतार है मा, जय माता दी इसे के साथ आप सभी को नवरात रखी धेर सारी शुब कामनाए और इसी प्रकार माताराने की किरिबा आपपर बनी रहे धयवाद कर दो कर दो कर दो